प्रदेश की आफकारी नीती के विरोध में शराब व्यापसाईयों द्वारा पूरे प्रदेश में विरोध पदर्शन जारी है इसी करम में धहलपूर आफकारी ठेकेदारों का प्रतिनिदी मंडल अपनी 11 सूत्रिय मांगों का ग्यापन लेकर राजा खेडा विधायक रोहित बहरा के निवास पर पहुचा और विधायक से मुलाकात कर ग्यापन सौपा राजा खेडा विधायक रोहित बहरा ने आफकारी नीती के वज़े से सभी ठेकेदार 6 महीनों से बरवादी के कगार पर खड़े हैं इन परिस्थतियों में राजस्थान के ठेकेदार दुकान चलाने में असमर्थ हैं प्रदेस भर से ज्रैपर पहुंचे ठेकेदारों ने कहा कि यदि हमारी मांगे पूरी नहीं होती हैं तो हम दुकान से रेंडर कर हमें बकाया का नो ड्यूस प्रमाडपत्र दिया जाएं वो खतम कर दिये जाएं और उस पर यह नहीं हो फिक्स नहीं हो कि इनको 50 परसंटी बेचना पड़े यह लोग चाते हैं कि उसको हम 20 परसंट की करीब हम बेच सके जिससे सरकार का भी काम चल सके और इनका भी कालता है सरकार को एक ऐसी नेती बनानी पड़ेगी नहीं तो यह सब लॉसिस के धंदे हो जाएंगी अगले साल से आप पास लोग भागी नहीं आएंगी तो सरकार को भी एक ऐसा रवईया अपनाना पड़ेगा कि जिससे उनकी भी प्रॉब्लम सॉल्व हो और सरकार की रेविन्यू भी नहीं जाएं तो एक बीच का रस्ता निकाल कि मेरे ख्याल से सरकार को यह करना चाहिए इनने मेरे को आज ग्यापन दिया है कि मुखमंति जी को इसके बारे में चित्थी लिखना और उनको अफ़कर्द कराऊंगा कि यह जमीनी प्रॉब्लम आ रही है जिस पर कारवाई होनी चाहिए जिसे कि इन लोगों की जो दुखदर्द है ठेकेदारों के को खता हुआ है देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर